Good morning everyone, I am irshad sir, SCA family में आपका स्वागत करता हूँ। बेटा हम फिजिक्स का सेकेंड चैप्टर पढ़ रहे हैं, motion in a straight line, जिसके बहुत सारे टॉपिक हमें हमने कवर कर चुके हैं बेटा, जैसा डिस्टेंस हो, Displacement हो, स्पीड हो, Velocity हो और acceleration हो। उसके साथ साथ उसके ऊपर हमने एग्जाम्पल भी देखे हैं। सबको पता चल गया है आज हमें क्या पढ़ना है बेटा, kinematical equation. तो देखो बेटा, kinematical equation क्या होते हैं। कोई ऑब्जेक्ट है बेटा, इनिशियली रेस्ट पे उसका Initial Velocity u है। अब अगर मैंने इसको फोर्स अप्लाई किया, ये ऑब्जेक्ट आगे गया, इसका Final Velocity v हो गया, तो Velocity time के साथ चेंज हो गया, तो इसे हम क्या कहते हैं बेटा, acceleration. क्या कहते हैं हम इसे, acceleration. तो ये जो सारी चीज़ें हैं बेटा, इन सारे चीज़ों से रिलेटेड हमारे पास यहाँ पे कुछ इक्वेशन आ गए हैं। पहला इक्वेशन होता है v is equal to u plus a t। दूसरा इक्वेशन है बेटा हमारे पास u t plus half a t square बेटा। तीसरा इक्वेशन आता है u square v square is equal to u square plus two a s. तो बेटा kinematical equation में हमें एक चीज़ ध्यान में रखना है, acceleration हम क्या कंसिडर करेंगे यहाँ पे, constant कंसिडर करेंगे। तो जब acceleration यूनिफॉर्म रहेगा, constant रहेगा, तब ये equations हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। इस इक्वेशन को हम kinematical equations या फिर न्यूटन्स इक्वेशन भी इसे कहा जाता है। ये इक्वेशन आपने नाइन टेन में भी पढ़ा है, आपको वहाँ पे डिराइव भी करके दिया है, ठीक है बेटा। तो ये इक्वेशन आपको ध्यान में रखना है। इसमें कुछ चीज़ों की बात करेंगे हम। V क्या होता है आपका Final Velocity, u क्या होता है आपका Initial Velocity, ओके बेटा। T तो सबको पता है क्या होता है, time। S क्या होता है बेटा, Displacement। अभी ये बेसिक पैरामीटर सब हमने पढ़े हैं बेटा। और a होता है आपका acceleration, जो कि हमें कैसा कंसिडर करना है, यूनिफॉर्म कंसिडर करना है। कैसा कंसिडर करना है बेटा, यूनिफॉर्म। मतलब ये जो इक्वेशन है यूनिफॉर्म acceleration के लिए ही applicable है। जहां यूनिफॉर्म acceleration दिया होगा, constant acceleration दिया होगा, तभी आप इस इक्वेशन का क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। अदरवाइज आपको इसको यूज करना नहीं है। चलिए बेटा, मान लो हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ पे गया, यहाँ से यहाँ पे गया एन सेकेंड में, तो इसका Displacement हम बोलेंगे यस। हम इसको पॉइंट्स को नाम देते हैं ए टू बी। हमारा object A to B N second में गया तो उसका Displacement कितना है बेटा, यस। तो मान लो जब यहाँ पे रहा होगा तो यहाँ से यहाँ का जो टाइम है बेटा उसे हम कहते हैं लास्ट सेकेंड बेटा। क्या कहते हैं बेटा, लास्ट सेकेंड। लास्ट सेकेंड में जो Displacement है हम उसको कहते हैं बेटा यस यंथ। क्या कहते हैं हम उसको, यस यंथ, मतलब Displacement इन यंथ सेकेंड बेटा। क्या बेटा, Displacement इन यंथ सेकेंड। इसे मैं आपको कुछ अलग, अ, तरह से बताने की कोशिश करता हूँ। मान लो ए से बी का टाइम अगर टेन सेकेंड है, ए से बी में जो Displacement हुआ है टेन सेकेंड में हुआ है, तो यहाँ से यहाँ का जो Displacement रहेगा बेटा वो कितने टाइम में रहेगा बेटा, टेंथ सेकेंड। कौन सा टाइम रहेगा वो? लास्ट सेकेंड का मतलब क्या है, देखो जैसा first second, second second, third second, fourth second, तो सेकेंड एक ही है, लेकिन उससे हम कितवा सेकेंड है वो, वो दसवां सेकेंड है बेटा। तो ये जो Displacement है ये टेंथ सेकेंड हो गया। यहाँ पे क्या हो गया बेटा, टेंथ सेकेंड। हम क्या कहेंगे बेटा, लास्ट सेकेंड कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा, लास्ट सेकेंड। तो अगर ये लास्ट सेकेंड है बेटा तो ये ऑफकोर्स आपका क्या हो जाएगा, ये नाइन सेकेंड हो जाएगा। इसे मैं टी माइनस वन कहूँगा क्योंकि ये टेंथ सेकेंड है। तो ये टाइम क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ से यहाँ का, अगर मैं यहाँ पे सी पॉइंट बोलता हूँ तो यहाँ के, यहाँ से यहाँ का टाइम क्या हो जाएगा बेटा, टी माइनस वन। तो देखो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको अभी थोड़ा बहुत समझ में आएगा। अभी वैल्यू वाइज मैं हटा देता हूँ। देखो बेटा, ए टू बी अगर ऑब्जेक्ट एन सेकेंड में जा रहा है, ए टू बी अगर ऑब्जेक्ट एन सेकेंड में जा रहा है, तो ए टू सी में जो ऑब्जेक्ट जाएगा वो एन माइनस वन सेकेंड रहेगा बेटा। ए टू सी तक जो Displacement रहेगा वो एन माइनस वन रहेगा, और यहाँ के Displacement को मैं बोलता हूँ एस डैश। क्या बोलता हूँ बेटा मैं, एस डैश। तो जो सी टू बी वाला Displacement बेटा, जिसको मैंने क्या कहा है, एस एंथ, मतलब मुझे Displacement इन एंथ सेकेंड अगर फाइंड करना है तो इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, लेकिन हम इसको प्रूफ करेंगे बेटा। कैसे, देखो पहले ए टू बी जो Displacement है वो एस है, और Displacement का फॉर्मूला क्या है हमारे पास बेटा, U T plus half A T square. क्या है बेटा, S is equal to U T plus half A T square. तो टी का वैल्यू क्या है बेटा मेरे पास, एन सेकेंड, तो मैं यहाँ पे रख दूंगा U N plus half A N square, क्योंकि ए टू बी में जो मेरा टी का वैल्यू क्या है बेटा, वो एन सेकेंड है। क्या है बेटा वो, एन सेकेंड। ठीक है बेटा। अभी एस डैश अगर मुझे निकालना है बेटा, मुझे एस डैश अगर निकालना है तो टी का वैल्यू क्या है बेटा मेरे पास, एन माइनस वन। तो जहाँ पे टी है वो एन माइनस वन से रिप्लेस हो जाएगा, मतलब U N minus one plus half A, और टी के जगह पे वन सेकेंड बेटा एन माइनस वन का स्क्वायर बेटा। ठीक है बेटा, इसको मैं अगर और सॉल्व करूंगा तो S dash is equal to क्या आएगा, देखो ये हो जाएगा u into N U N, ये u into one u plus half A N minus one का स्क्वायर कैसे सॉल्व करेंगे बेटा हम, N square minus two N plus one, A minus B का जो ब्रैकेट स्क्वायर होता है वैसा हमने सॉल्व किया। सो एस डैश हो गया U N minus U plus one by two A से इसे सॉल्व करेंगे तो one by two A N square minus one by two A two N, ये टू एन से इसको मल्टीप्लाई किया और ये हो गया वन बाई टू ए बेटा। ठीक है, देखते जाओ देखते जाओ, सब समझ में आ जाएगा, बस देखते जाओ आप लोग। ठीक है बेटा, ओके बेटा। अभी देखो बेटा क्या क्या हो जाएगा, देखो यू एन और ये यू, ये plus half A N square, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा बेटा, ये माइनस ए एन हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा वन बाई टू ए। ठीक है बेटा, ओके। अभी मुझे क्या चाहिए, Displacement इन nth सेकेंड चाहिए बेटा।
बहुत से टीचर क्या करते हैं, इसका डायरेक्टली आपको फॉर्मूला बता देते हैं, तो वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपको कुछ डेरिवेशन वगैरह कहीं पर डिराइव नहीं करने हैं, लेकिन एक कंसेप्ट के लिए आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए आया कैसे, उसमें जो मज़ा आता है वो डायरेक्ट फॉर्मूले में नहीं आता है, इसलिए मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ कैसे आया। अब ये जो Displacement कैसा मिलेगा बेटा, तो ये टोटल Displacement में है, अगर इतना Displacement माइनस कर दूँ तो मुझे ये Displacement मिल जाएगा। मतलब आप समझ गए हैं, यस माइनस अगर यस डैश कर दूँ मैं, अगर मैं यस माइनस यस डैश कर दूँ तो मुझे यस यंत मिल जाएगा। ठीक है बेटा, तो अभी देखो यस यंत, यस बता बेटा कितना है तेरे पास, देखो यहाँ पे U N plus half A N square minus ये वाला बेटा, अभी ब्रैकेट ले लेता हूँ, एस डैश क्या है एस डैश, ओके नीचे लिखता हूँ थोड़ा, यहाँ पे लिखता हूँ माइनस एस डैश क्या है बेटा, U N minus U plus half A N square minus A N plus one by two A बेटा। तो यहाँ से यस यंत क्या होगा बेटा तेरा, U N plus half A N square, minus से मल्टीप्लाई कर लो, सो ये माइनस यू एन, ये प्लस यू, ये minus one by two A N square, ये प्लस ए एन और ये minus one by two A. ठीक है बेटा, ठीक है बेटा। देखो ये U N U N cancel हो रहा है क्या, ये, ये कैंसिल हो रहा है क्या बेटा, ठीक है ना। सो यस एन बताओ अभी क्या है, देखो ये फर्स्ट हमारा यू बचा इधर बेटा, this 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 cancel and ये यू बचा, this is also cancel, plus बेटा ए एन और minus one by two A. So S N तो बेटा यू, यहाँ से ए कॉमन निकाल लो बेटा, तो क्या बचेगा बेटा N minus one by two. ठीक है बेटा, सो यहाँ से यू प्लस ए ये हो जाएगा two N minus one, two into N two N, ये नीचे वन होता है। ठीक है बेटा, और ये नीचे टू बचेगा मैं वहाँ पे दे देता हूँ बेटा। तो Displacement इन एन सेकेंड, ठीक है बेटा, Displacement इन एन सेकेंड, देखो Displacement इन एन सेकेंड क्या आया बेटा, Displacement in n second u plus a by 2 in bracket 2n minus 1 and once again here acceleration is uniform और constant. तो देखो बेटा kinematical equation में हमें क्या-क्या लर्न करना है फिर, ये एक इक्वेशन है, ये एक इक्वेशन है, ये एक इक्वेशन है, ये थ्री इक्वेशन हो गया बेटा, और ये हो गया बेटा आपका फोर्थ वाला इक्वेशन। चार इक्वेशन आपको लर्न करना है। और, और एक बता देता हूँ यहाँ पे, ओके बेटा, s is equal to U square by two A, ये एक इक्वेशन हम याद करेंगे बेटा। इसे कहा जाता है स्टॉपिंग डिस्टेंस बेटा। क्या कहा जाता है, स्टॉपिंग डिस्टेंस। मतलब कभी-कभी हम कभी कार चला रहे वगैरह तो सडनली कोई सामने ऑब्जेक्ट आ गया तो हम क्या अप्लाई करेंगे बेटा, ब्रेक अप्लाई करेंगे। तो ब्रेक अप्लाई करने के बाद मतलब रिटार्डेशन के केस में ऑब्जेक्ट आपका कितना डिस्टेंस के बाद जाके रुकने वाला है, मतलब वो जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है उसका फॉर्मूला होता है U square by two A. और ये जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है Initial Velocity और acceleration के ऊपर क्या कर रहा है, डिपेंड करना है। मतलब रोड सेफ्टी के लिए अगर देखा जाए तो ये इक्वेशन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है बेटा। ठीक है बेटा, इसे नोट डाउन कर लेंगे एक बार। चलिए बेटा आप कुछ एग्जाम्पल की बात करते हैं। आपका एक पार्टिकल बेटा स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट है तो उसका Initial Velocity बेटा जीरो हम कंसिडर करेंगे। तो आपको डिस्प्लेस, आपको एक रेशियो फाइंड करना है बेटा। क्या फाइंड करना है? रेशियो। रेशियो क्या है बेटा? Displacement in n second तो displacement in nth second, ये रेशियो फाइंड करना है बेटा हमें। एन सेकेंड में हुआ जो Displacement है वो और nth सेकेंड में हुआ जो Displacement वो, बहुत सिंपल है। देखो एस इज इक्वल टू क्या होता है बताओ, U T plus half A T square. अब Displacement इन एन सेकेंड मतलब टी का वैल्यू एन है बेटा, तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, अब स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट है तो ये टर्म तो जीरो हो गए, सो हाफ ए टी का वैल्यू कितना है बेटा एन, तो ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर वन। अब nth सेकेंड का मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया बेटा, u plus A by two, two N minus one. अब यहाँ पे कहीं कहीं टू टी माइनस वन भी लिखा होता है, यहाँ पे टी भी आया होता तो टी का वैल्यू वंस अगेन मैंने क्या रखा होता, ये नहीं रखा होता। तो ये स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट है तो ये भी हो जाएगा S nth is equal to A by two और ये टू एन माइनस वन। इसे हम इक्वेशन नंबर सेकेंड ले लेंगे। अभी सबको पता ही चल गया होगा हमें क्या फाइंड करना है, S upon S nth find करना है आपको। यस कितना है बेटा, हाफ ए एन स्क्वायर, और ये कितना है बेटा, A by two, two N minus one. तो ए ए और ये टू टू क्या हो गया आपका, कैंसिल हो गया। तो यस अपॉन यस एन की अगर बात करेंगे तो ऊपर आ जाएगा एन स्क्वायर और नीचे आ जाएगा टू एन माइनस वन। तो ये हो गया बेटा आपका ratio of Displacement in n second to that Displacement in nth second. N second और nth सेकेंड डिफरेंस है बेटा। जैसा आपने दस सेकेंड के लिए कुछ Displacement किया तो ये एन सेकेंड हो गया, एन सेकेंड, और सिक्स सेकेंड में कोई Displacement आपका हो गया, मतलब फाइव से लेके सिक्स में, उसको हम कहते हैं nth सेकेंड, मतलब कितना सेकेंड है वैसा हम बोलते हैं, ठीक है, ओके। <clears throat> चलो सेकेंड एग्जांपल की बात करते हैं। अभी पार्टिकल आपका स्ट्रेट लाइन में constant acceleration से मूव कर रहा है। देखो इसमें क्वेश्चन में आपको हमेशा एक चीज ध्यान में रखनी है, constant acceleration मेंशन करेंगे वो, तभी हम इस equations का क्या करेंगे, यूज करेंगे। हाँ ठीक है। फिर तो fifteen metre in third second and thirty one metre in seven second, ठीक है बेटा। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, acceleration constant है, तो देखो अभी पहले fifteen metre in third second मतलब nth सेकेंड वाला ही कुछ दिया है, तो पहले एन सेकेंड का फॉर्मूला यूज करो, u plus A by two, two N minus one. अभी बोर्ड के ऊपर बहुत अच्छे से ध्यान देना, एन सेकेंड का Displacement है, तो उनका कहना है ये जो Displacement है ये पंद्रह हुआ है बेटा, Displacement इन पंद्रह हुआ है और कब हुआ है, थर्ड सेकेंड में हुआ है बेटा। कितने सेकेंड में, थर्ड सेकेंड में, मतलब एन का जो वैल्यू बेटा वो थ्री है बेटा, कितना है, थ्री। तो अभी बोर्ड के ऊपर अच्छे से ध्यान दो बेटा, कितना हो जाएगा ये थ्री टू का six, six minus one five, तो ये हो जाएगा बेटा फाइव ए बाय टू। इसे हम इक्वेशन नंबर वन बोलेंगे। चलेंगे सबको? ठीक है, मैं इसे नहीं कहता हूँ इक्वेशन नंबर वन, इसको मैं और सॉल्व कर लेता हूँ। ठीक है बेटा, यहाँ तक सबको समझ में आ गया, और समझ में आएगा ध्यान दो आप। इसको टू से मल्टीप्लाई कर लो, ये थर्टी हो गया, ये टू हो गया और ये हो गया फाइव ए। ठीक है बेटा, ये यू है, सॉरी। ठीक है, अब इसे इक्वेशन नंबर वन देता हूँ। अब इस सेकेंड केस में क्या दिया है देखो, अब Displacement कितना हुआ है थर्टी वन मीटर, मतलब ये Displacement जो हुआ है वो थर्टी वन मीटर हुआ है, u plus A by two. और कितने सेकेंड में हुआ ये, सेवेंथ सेकेंड में, मतलब एन का वैल्यू सेवन रख दो अभी, two into seven minus one, so thirty one U plus ये सात दूने चौदह, चौदह में से एक गए तेरह, मतलब ये तेरह ए बाई टू आ गया बेटा। इसको भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी टू, ये भी हो जाएगा टू यू और ये हो जाएगा थर्टीन ए। ठीक है बेटा, इसे इक्वेशन नंबर टू, इक्वेशन वन को नीचे लिख दो, thirty two U plus five A. Okay बेटा, और इसको सब्सट्रैक्ट कर लेंगे। अभी देखो सब्सट्रैक्ट करेंगे तो सिक्सटी टू में से थर्टी गया तो थर्टी टू, ये बेटा कैंसिल, और तेरह में से पाँच गया तो बेटा एट ए, और यहाँ से ए कितना आया बेटा फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो क्वेश्चन क्या है मैंने आपको बताया ही नहीं, अभी बता देता हूँ। nth सेकेंड Displacement का फॉर्मूला यूज कर रहा हूं मैं। पंद्रह मीटर का Displacement हुआ है थर्ड सेकेंड में, मतलब एन का वैल्यू कितना है थ्री, और थर्टी वन मीटर Displacement हुआ है सेवेंथ सेकेंड में, मतलब एन का वैल्यू है सेवन, और आपका ऑब्जेक्ट का acceleration यूनिफॉर्म है, तो ठीक है यूनिफॉर्म है, तो फाइंड करना है उस acceleration को जो यूनिफॉर्म है, जो कि आया है फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और उस ऑब्जेक्ट का Initial Velocity। तो ए का वैल्यू हम रख देंगे बेटा, चलो कहाँ पे रखने का बोलो, यहाँ पे रख देंगे। चलो बताओ फिर, thirty is equal to two U five A, A कितना है बेटा फोर, मतलब फाइव फोर का ट्वेंटी, सो ये thirty minus twenty is equal to two A, मतलब two A is equal to ten, मतलब हाँ, एक, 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 एक ही मिनट है, तो ये <clears throat> यू है, ठीक है। सो ये two U is equal to ten और यहाँ से u is equal to five metre पर सेकेंड। तो देखो बेटा Velocity क्या आ गया फाइव मीटर पर सेकेंड, और acceleration क्या आ गया आपका बताओ, यस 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 बताओ कितना आ गया, फोर मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। तो देखो बेटा ये हमारा kinematical equation टॉपिक मैंने स्टार्ट किया है। एक्चुअली ये टॉपिक को कम से कम दो या तीन लेक्चर लग सकते हैं अगर छोटे वीडियो अगर बनाने हैं, और बड़े वीडियो अगर बनाऊंगा तो फिर दो लेक्चर में भी हो सकता है। तो आज का पहला लेक्चर है तो इसको मैं थोड़ा छोटा ही रहने देता हूँ, लगभग 15 मिनट का हो गया होगा मेरे हिसाब से। अभी सेकेंड वाला लेक्चर 30 मिनट्स का बनाने की कोशिश करता हूँ, जिसमें हम सिर्फ क्या करेंगे, अभी जो मैंने स्टार्ट किया है टॉपिक, इसके ऊपर हम क्या करेंगे बेटा, एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। मतलब दूसरा कुछ भी नहीं करना है हमें, इसके ऊपर बहुत सारे एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करना है। फिर क्या हो जाएगा, धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे तो motion अंडर ग्रेविटी हम स्टार्ट करेंगे, फिर आपका ग्राफ्स आएगा और थोड़ा वेरिएबल acceleration वगैरह आगे चीज़ें रहेंगी। तो धीरे धीरे हम क्या करेंगे बेटा, आने वाले वीक में हम motion इन स्ट्रेट लाइन को पूरी तरह अच्छी तरह क्या करेंगे बेटा, फिनिश करेंगे।